उत्तर प्रदेश की एक ऐसी सीट जहां पर एक उम्मीदवार का नाम सबसे ऊपर आ रहा था, धनंजय सिंह। धनंजय सिंह की बात करें तो जौनपुर में एक बड़ा नाम, बड़ा वर्चस्व, लेकिन जब से धनंजय सिंह को जेल हो गई, वहां का राजनीतिक पारा, लोगों का जो अनुमान था, जो राजनीतिक विशेषज्ञ थे, वो यही कह रहे थे कि आखिर जौनपुर की राजनीति में अब उथल पुथल मचने वाला है। ऐसा हुआ भी। बीजेपी में जब नाम आ रहा था उस समय धनंजय सिंह का कि बीजेपी धनंजय सिंह को ही चुनावी मैदान में उतारेगी, क्योंकि धनंजय सिंह जेडीयू से जुड़े हुए थे और जब नीतीश कुमार के दिल मिले बीजेपी से तो फिर धनंजय सिंह गए थे वहाँ पर, नीतीश कुमार से मिले भी थे। ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि जौनपुर की सीट बीजेपी दे सकती है धनंजय सिंह को। अंतिम समय में जो सूत्र बता रहे थे, टिकट मिलते मिलते रह गया और वहाँ पर धनंजय सिंह को टिकट नहीं मिल पाया। वहाँ के लोग बताते हैं, लोकल के लोग जौनपुर के बता रहे थे कि वहाँ पे धनंजय सिंह ने दो तीन सालों में बड़ा काम किया है, लोगों के बीच गए हैं, बहुत सारे ऐसे काम धनंजय सिंह ने किए थे। कयास थे कि हो सकता है सपा की बात आई, लेकिन उसी समय धनंजय सिंह को जेल हो गई। फिर वहाँ से सपा से अखिलेश यादव ने एक बड़ा दाव खेला। दोस्तों, सपा में स्वामी प्रसाद मौर्य को जब शामिल किया था अखिलेश ने तो काफ़ी हवा बनाया गया और स्वामी प्रसाद मौर्य को जब सपा ने किनारा कर लिया तो अखिलेश यादव को किसी ऐसे नेता की आवश्यकता थी जो कि वोट साध भी पाए और पूरे उत्तर प्रदेश में एक मैं कहूँ उसकी प्रतिष्ठा हो। उसमें एक नाम था सपा के लिए बाबूलाल कुशवाहा। कयास थे, टिकट सपा ने दे दिया जौनपुर से बाबूलाल कुशवाहा को। अब बाबूलाल कुशवाहा वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। अब ये था कि बसपा से प्रत्याशी कौन आएगा। बसपा से प्रत्याशी बहुत सारे थे, वहाँ के लोकल के लोग थे कि आखिर बहन मायावती जी जो कि किसको टिकट देंगी, लेकिन वहाँ पे मायावती ने बड़ा दाव खेल दिया और धनंजय सिंह की पत्नी को ही बसपा से टिकट दे दिया, जो कि इससे पहले बसपा में रह चुके हैं धनंजय सिंह। लेकिन इस बार राजनीतिक ऐसा खेल है कि जब लोगों के दिल मिल जाते हैं तो सब कुछ साफ हो जाता है। वहाँ पे ShriKalaReddy धनंजय को टिकट दे दिया गया और जब टिकट मिला उसके बाद जो उनके समर्थक थे वो काफ़ी खुश थे। बहुत सारे ऐसे लोग थे, उन्होंने कहा अब ये मुकाबला कड़ा हो गया। जो इससे पहले धनंजय सिंह टिकटों के लिए इधर उधर दौड़ रहे थे, उनकी जेल जाने के बाद जौनपुर में बसपा ने उनकी पत्नी को टिकट दे दिया। अब उनकी पत्नी का कहना है कि जौनपुर से हम चुनाव लड़ेंगे बसपा से। तो अब वहाँ के मुकाबले की अगर हम बात करें तो जो मुकाबला कभी बाबूलाल कुशवाहा बनाम बीजेपी का था, जब बसपा ने उनको टिकट नहीं दिया था, वो मुकाबला अब हो चुका है कि यार धनंजय सिंह की पत्नी है बसपा के, बसपा के वोटर धनंजय सिंह के साथ हैं। आखिर राजपूत वोटर कहाँ जाएंगे, मुस्लिम वोटर कहाँ जाएंगे, बीजेपी क्या उस वहाँ पर सेंधमारी कर पाएगी?
या फिर सपा के बाबूलाल कुशवाहा? बाबूलाल कुशवाहा जो कि क्या पूर्वांचल में जौनपुर की सीट को साथ पाएंगे? वहां पर उनके कार्यकर्ताओं ने, सपा के कार्यकर्ताओं ने काफ़ी दम दिखाया है, लेकिन जौनपुर की एक ऐसी सीट बन चुकी है जहां पर अगर बड़ा नाम है तो धनंजय सिंह का नाम आकर वहां पे रुक सा जाता है। लेकिन जो लड़ाई है वो त्रिकोणीय हो गई है, जहां पर बसपा, भाजपा और सपा। वहां पर बसपा ने अंतिम समय में कार्ड जो खेला है ShriKalaReddy धनंजय को टिकट देके, तो जौनपुर के राजनीतिक वर्चस्व की लड़ाई काफ़ी ऊपर हो गई है। और उत्तर प्रदेश में अगर मैं कहूं तो जौनपुर की सीट किसके पाले में जाएगी, ये भी एक बड़ा सवाल है कि आखिर कौन सी पार्टियां अपने प्रत्याशियों को जिन्होंने चुनाव में उतार दिया है, आखिर वो क्या होगा, क्या करेंगे। ज़रूर बताइएगा मेरा वीडियो कैसा लगा और जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।